हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कराएं कुछ मात्पूर क्वेशन्स और उनके आंसर्स जो आपके IES, PCS, प्रिलिम्स के लिए बहुत मात्पूर हैं, इस तरह के हम लोग 30 टेस्ट अभी तक खतम कर चुके हैं, यह आपका 31 बार टेस्ट है, कौन सा है 31 बार, चलिए तो 31 बार टेस्ट का पहला कुष्चन से हमारा, क्या है पहला, भारतिय सुतंताज आंदुलन के दोरान, गटिस सामा राजिक, धार्मिक और राजनितिक संगठनों के संदर में, निमलिकित यहों मैं से कौन सही संबलित है, यह आपकी संग है और यह छेत है, इन्नियन एसोसियेशन बंगाल फ्रेसिदेंसी, यह आपका सही है, धार्मिक सुधार संग, मद्रास फ्रेसिदेंसी, यह आपका गल सत्य सोधक समाज बॉंबे पैंस्टीडन्सी यह आपका सही है यानि कि कुष्टियन नमबर फर्ष्ट में आपका एक और तीन सही संबले थे और धार्मिक सुधार संग आपका जो धार्मिक सुधार संग था इसके लिए रहन उमाई मजिद यासन सभा के नाम से भी दिख्या थे वर्ष अठारे सो इंक्यार में धार्मिक सुधार संग किस्थापना नौरोजी दाद फर्दोजी दादा भाई नौरोजी अश, अश बंगाली एवन अन्य के दौरा बंबे परिशीडेंसी में की गई थी ना कि मद्डरास में ठार्मिक सुधार संग का बंबे परिशीडेंसी में इसमें था आपका एक और दीन सही यानि कि C आप्सन सही था समाज सुधार अंदूलन की संदब में निमलिकी त्योंगों पर विचार करना यह आपकी पुस्त के हैं पुस्ता के उलेकर एक सुरुबादियों को अपहार राजाराम मुहन राय सही है प्रेसेप्स अप चीसस हेनरी वीवियन डेरो जीयो यह आपका गलत है इसमें किबल आपका एक कतन सही है दूसरा जो आपकी राम मुहन राय ने इसाईयत में भी बिसेश रूप से इसमें ब्याप्त अंद्विस्वासों के लिए तरज संगित्ता को लागू करने पर जोल दिया और अठारे सो बीस में उन्होंने फ्रेसेप्स अप जीसस पिकासित की जिसमें नई विधान जिनकी वह पिसंसा करते थे किन्यतिक और दासनिक संदेशों को जादोई कहानियों से लग करके करने की कौसिस की तो राम तीसरा नेमले के तेखूम उपर हमें विचार करना है यह आपकी पुस्तक है और यह आपकी लेकक है इसमें हमें सही देखना है गुलाम किरी तारावाई सिंदे गलत है इस्तृष पुस्तुल्ला जिवतिवा खुले यह भी आपका गलत है गिप्ट टू मोनु थेश्टस राजा राम मुहन राए सही है सत्यार्थ फिकास दैयार नंद सरस्ति ये आपका सही है तीन और चार आपका सही है एक और दू आपका गलत है क्या है एक और दो गलत है जिवती बाराओ गोविंद राओ फूले, महराष्ट मैं जन्वे एक महान समार सुधा रखती उन्होंने अपनी पुस्तम गुलामगिरी गुलामगिरी के को दासों की मुपती के लिए अमेरिकी करांती को समर्पित किया था याद रखना गुलामगिरी, जिवतीबा फूले और इस्तरी पुर्ष्ट तुल्ला की, इसकी बात करना है इस्तरी पुर्ष्ट तुल्ला तारावाई सिंदे महला अधिकारों के लिए लडने वाली एक नारीवादी कर करता थी, जोनने उन्नीस भी सताब्दी में पित्थ, सत्तात्मक और जाती बात के विरोध संगेश की है वो अपनी रचना इस्तरी पुर्ष्ट तुल्ला के लिए जानी जाती है तो याद रखना है इस्तरी पुर्ष्ट तुल्ला तारावाई सिंदे और गुलाम गिरी याकिश जेवतीवा फूले तीसरे ख़त आपका बी ओप्सन सही खुशन है हमारा चार क्या है निमलिकी तेगुओं पर हमें बिचार करना है यह आपके ब्यक्ती है और यह अंदोलन है इवी रामा स्वामी पेरियार मंदिर पेरिस अंदोलन यह आपका गलत है बीयार अंबेड कर आत्म सम्मान अंदोलन यह भी आपका गलत है गासी राम सत नामी अंदोलन सही है सियद एहमान खान अलिगड अंदोलन यह भी सही है तीन और चार आपका सही है एक दो आपका गलत है सत नामी है कौन सा? सतनामी अंदूलन का आरम मद्ध भारत में घासी दास्तवारा किया गया था वे एक निमन जाती से सम्मदित थे उन्होंने चमडे के कारूबार से सम्मदित जातियों के बीच काम किया और उनकी सामाजी कृस्तिती में सुधार ये तू अंदूलन चलाय था ये सतनामी अंदूलन बात करते हैं 1927 में बी आर अम्मेड कर साम ने मंदर प्रवेश अंदूलन की सुरुवात की थी कौन से मंदर प्रवेश अंदूलन और ई भी रामास्वामी प्रियार इन्होंने आत्म सम्मान अंदूलन का आरम किया हुए था बी आर अम्मेड कर से मंदर प्रवेश अंदूलन और ई भी रामास्वामी आपके आत्म सम्मान अंदूलन से संबंदित थे ठीक है तो कुश्यन नमर चार में आपका तीन और चार सही था बाकी एक दो हम लोगोंने भी सही कर दिये कुश्यन है पांचवा क्या है कुश्यन 19-20-20 सदी के सामाजिक सुधार अंदूलनों की संदर में दिमलिकित कत्रों पर में विचार करना है हिंदू विद्भाप उनर विवाय अधिनियम वर्स 1856 में पारित हुगा था सही है बाल विवाय पित्ती सेद अधिनियम वर्स 1829 में पारित हुगा था या का गलत किवल एक सही हैसमे वर्स 1929 में बाल विवाय के तीसेद अधिनियम बिना किसी अधिक विवाय के पारित हो गया था जैसा कि पहले देखा गया था इस अधिनियम के अर्मसार कोई मीप्रोस और महला के अठारा और सोले वर्स से पहले विवाय नहीं कर सकते थे तो याद रखना उन्नीस सो उन्तीस में हुगा था पारित ना कि अठारे सो उन्तीस में कुश्चन है चटवा क्या है आत्म सम्मान अंधुलन की संदर्व में निम्लिकित कत्रों पर में विचार करना है इसकी स्थापना इडवीन रामा स्वामी द्वारा तमिलाडु में ब्रह्मण वात के विरुद किये गई थे इसका उद्धिस एक ऐसे समाज की स्थापना करना था जा पिछड़े बर्गों को समान अधिकार प्राप्त हो यह भी सही है इसमें ब्रह्मण पुजारी के बिना संपन कराय जाने वाले अंतर जाती है विवाय को बढ़ावाती है यह भी सही है यानि कि कुश्चन नमबर चटवे में आपके तीनों कत्थन सही है आत्म संबान आपका याद रखना 1920 के मत मैं सुरूं किया गया था कुश्चन नमबर चटवे का था दी ओप्सन सही तीनों सही है कुश्चन है मारा सात्वा यंग बंगाल आंदोलन के संदर्म में निमलिकित में से कौन सा कत्थन सत्थ है यंग बंगाल आंदोलन के संदर्म में निमलिकित में से कौन सा सत्थ है इसके नेतत करता एक युवा आंगल भारतिये हैं हेनरी डेरो जीओ थे सही है इसे प्रांसिसी करांती से बेड़ा मिली थी सही है इसमें सारवजनिक सिक्षा पर बल दिया और भारतियों के अधिकारों के लिए आवाज उठाई गई यह भी सही है यानि कि उप्योक्त सभी सही हैं आपके क्या होगा साथवे में आपका डी होगा उप्योक्त सभी सही है अंगला कुश्चन है हमारा आठ आरे समाज के संदर में निमलिखित कत्रों में से कौन सा कतन सही है इसका प्रिभाब मुख्यता तंजाब और पश्चमी उतरपिति इसमें था सही है इसके अंतर मुख्यता व्यापारिक जातियां सामेती सही है वह सुद्धी आंदूलन से स्थमध्ध था ये भी सही है यानि कि इसमें उप्योक्त सभी यानि कि D-Option सही है आरे समाज आंदूलन की सुरुआत बर्स 1875 में दयानंद सरसुती ने की थी कब 1875 में कुश्चन हमारा नौबा भारत में आरंबिक ओपने बेसिक इतिहास लेखन की सम्बंद में निमलिकित कतनों पर हमें विचार करना है जैम्स मिल ने भर्स 1875 में बैटिस भारत का इतिहास की रचना की सही है उसने भारती इतिहास को तीन काल कंड़ों में विभाजित किया जोकि हिंदू मुसलिम एसाई है ये आपका गलत है जेम्स मिल बास्ताओं में कभी भारत नहीं आया लेकिन उसका ये विस्वास्था की ACI समाजों में सब्पिता का इस्तर ये उरोप की तुला में कापी नीचे है ये आपका सही है पुशे नमबर नौ में आपका सिर्फ दूसरा कथन गलत है बाकी एक और तीन आपका सही है पहले भारत में हिंदू, मुसलिम, निरंकुस, राजाओं का सासन था और कैबल बेटिस ही भारत को सब बना सकते हैं मिलने भारती ये तियास को तीन काल खंटों में विभाजित किया था कौन-कौन से हिंदू मुसलिम बेटिस हिंदू मुसलिम और पेटिस ठीक है तो नौका आपका बी ओप्सन सही था एक और तीन कुश्चन है मारा दसवा भारत में आरंबिक बेटिस ठासन के संबंद में निमलिकित कत्नों पर विचार करना है रोबर्ट कलाईब ने जेम्स रेनल को भारत का मांचित बनाने के लिए कहा सही है भारत में बेटिस विजय का एक बड़ा समर तक रेनल मांचित निर्माड को प्रभुत इस्थापित करने की पिक्रिया में महत्पून मानता था सही है भारत का पहला मांचित वर्स 1782 में जेम्स रेनल द्वारा बनाये गया यह भी आपका सही है यानि कि कुश्चन नमबर दस का आपका तीनों कतन सही है कुश्चन है हमारा ग्यार है क्या है वर्स 1857 के विद्रों के कारड़ों की संदर में निम्लिकित कतनों में से कौन सा कतन सही है किसान और जमीदार अत्यदेक करवा लगान वसूली की कट्रोर तरीकों से नाराज थे सही है भारतिय सिपाही धार्मिक भावनाओं और विश्वासों का उलगन करने वाले नेमों से आसंतुष्ट थे ये भी सही है भारतियों ने एमैसुस किया कि सामाजिक सुधार की यार में अंग्रेज उनकी परंपरागत जीवन सेली को नश्ट कर रहे है यह भी आपका सही है यानि कि कुर्शन नमर 11 में आपके तीनों कतन सही है डि ओप्षन सही कुर्शन है बारत क्या है कुर्शन 1857 के विद्रों के बाद अंग्रेजियों द्वारा किये गए व्यापक बदलाओं के संदर में निम्लिकित कत्रों पर में विचार करना बेटिस मंत्री मंडल के एक सदस को भारत सचे निव्ठ किया गया उसे भारत के सासन से समंदि सभी मामलों के लिए उत्तरदाई बनाएगे सही है भारत के गवर्नर जनेल को वायसराय की उपादी दी गई ये भी सही है यह नेड़ लिया गया कि सेना में भालती ये सेनकों के अनुपात में विध्धी होगी उन्हें बेतर बेतन मान और भत्ते दिये जाएंगे ये आपका गलत है बुस्वामियों और जमीदारों की रक्षा के लिए नीतिया बनाई गये और उन्हें अपनी भूमी समन्दी अदिकारों की सुरक्षा पिदान के लिए ये आपका सही है तो बारे में कुश्चिन नंबर बारे में एक, दो, चार गतन सही है बाकी तीसरा आपका गलत है क्या है तीसरा आपका गलत है इसके बाद ए अठारे सुसंतावन की बाद विद्रों की बाद यह नेड़ा लिया गया कि सैना में अनुपातिक रोप से भालती है सैनकों की संख्या कम हूँ और यूरोपी है सैनकों की संख्या बढ़ाई है तो कुश्यन नमबर भारे में आपका सी था एक दो चार कतन सही था कुश्यन नमबर आपका है 13 याद रखिए इस तरह की जितनी भी पीडिया होती है वो सभी टेलीग्राम पर डाल दी जाती है वहां से देखते रहे है निमलिकित में से कौन भारत में यूरोपिये सक्तियों के आगमन के सही करम को दरसाता है तो इसमें आपके पुर्दगाली फर डचाय फर बेटिस फर फ्रांसीजी यानि की डिय ओप्सन सही है पुर्दगाली आपके 1498 में आए पुर्दगालियों के बाद डच आई 1602 में ठीक है और आपके फर बेटिस आये और फिर आपके फरांसीजी आए 1668 में आए थी आपकी फरांसीजी ठीक है डिय ओप्सन सही है पुप्शन है हमारा 14 भारत में डच ओपनिविजी करन के सम्मंद में निमलिखित कत्रों पर विचार करना है वर्ष 1605 में मसूली पटनम में पहला डच कार खाना इस्थावित किया गया सही है बंगाल में पहला डच कार खाना 1627 में फीफिली में इस्थावित किया गया था ये भी सही है याने कुर्ष नमर 14 में आपका दोनों गथन सही है C option सही है कुर्ष नहीं है 15 भारत में ईव्रोपियों के आगमन के समय्द में निमलिखित कत्रों पर विचार करना है क्या करना है विचार करना है डच खोज करताओं ने भारतीयों भारत में यूरोपियों के आगमन का मार्ग फिसस्त किया यह आपका गलत ज़िए भारत के समुत्री मार्गों पर एक आदिकार इस्तापित करने के लिए फुरत गालियों ने बिलू बाटर पॉलिसी अपनाई यह आपका सही है यहां क्या पूँच रहा है उप्यक्त कत्रों में से कौन सा कत्र सही नहीं है यह आप पढ़ लिया करिए यह हरवा है इस पर द्यान दिया करिए यह बहुत ही मन लगा कर दो क्या पूंच रहा है सही नहीं पूंच रहा है या सही पूंच रहा है तो इसमें पूंच रहा है सही नहीं है तो आपका एक कतन सही नहीं है बाकी दूसरा गलत है दूसरा सही है एक आपका गलत है पुर्दगाली खुछ कर्दाओन है भारत में यूरोपीय आगमन का मार्ट प अंठानवे में काली कटके तड़ पर उतरा था इसमें आपका एक गलब था दूसरा कतन सही था कुश्यन है 16 बॉक्स राइड इखननने के विरुद लगाता संगरस के लिए डौंगरिया कुरॉंद जन्जाती समाचारों में थी इस बेसाइड मिननेमलिकित कतनों में से कौन सा कतन सही है इस जन्जाती का समद उड़िसा के नियमगिरी पहाडी छेत से है ये चट्टानों परवतों जैसे बेजान चीज़ों में भी जीमन के अस्तित्त पर विस्वास करते है ये आपका सही है यारी कि 16 में आपके दोनों कथन सही है, C option सही है, पुष्यन है हमारा 17, निमल के कथनों पर हमें बिचार करना है, Belt and Road Initiative, BRI एक महत्वा कांची परियोजना है, जो केबल एसिया और यूरोप के महादीपों में बिच्तारित है, गलत है, सभी G7, राष्ट चीन के Belt and Road Initiative में सामिल हैं, यह भी आपका गलत है, यानि की question number 17, कि आपके दोनों कतार गलत है, सही क्या होंगे, सुनिये, Belt and Road Initiative, एक महत्वा कांची परियोजना है, एसिया, अफीका और यूरोप के महादीपों के कई देशों के बीच, connectivity और सहयोग पर केंदे थे, याद रखना, एसिया, अफीका और यूरोप के महादीपों के कई देशों के बीच connectivity और सहयोग पर केंदे थे, चीन के Belt and Road Initiative के साथ जुड़ने वाला इटली पहला G7 देश बन गया है, इटली पहला G7 देश बन गया है, कुश्चन नंबर 17 में आपका D था, ना तो एक सही था और ना ही दो, कुश्चन है मारा 18, भारत ऑस्टेलिया सेट सेन नोसेनेक अभ्यास के संदर में निमलिकीत कत्रों पर हमें विचार करना है, यह भारत और ऑस्टेलिया की बीच पहला दूई पक्चिय सेन अभ्यास है, गलत है, ये यू सिंडेक्स 2019 को और स्टेलिया की इंडो पैसिफिक एंडेवर 2019 के इसंते की रूम में आईविविद किया गया है पेहला गत्था तुने गलत है दूसरा आपका गलत है बारत व और और वूसटेलिया ने बिशा का प्रनम अंध्विदेश की तटपर आयोजी दू बार सी है अप्यास की तीसरे संस्क्रेंड में भाग लिया था यह आपका तीसरा संस्क्रेंड था अठारवियो में आपका बी था कुश्चन है 19 क्या है केंद्रिये औसद मानक नियंतित संगर्टन की संदर में निमलिकीत कत्रों पर मैं बिचार करना है यह दबाओं की आयाद नई दबाओं की मंजूरी और नेदानिक परिक्षणों को नियंतित करता है यह आपका सही है यह केंद्रिये औसदी प्रादीकंड जो औसदी एवं पिसाधन समगरी अधिनियम केता है केंद्र सरकार को सौफ़े गए कारेयों का निर्वाहन करता है यह आपका सही है यानि कि 19 में आपके दोनों कत्रों सही है C ओप्षन सही होगा कुश्चन है बीसवा क्या है ब्यापार प्रप्प बट्टा करण छूट पेडाली कि संदर में निम्रिकित कत्रों पर विचार करना है इसे भारतियर है जब बैंक द्वारा सुरू किये गए नियामक दाचे द्वारा नियतित किया जाता है सही है यह MES की ब्यापार प्रप्पतियों की बित्पोसन को सुवी धाजनक बनाने के लिए संस्थागत बेवस्था है यह आपका सही है यानि की कुष्चन नमबर 20 में आपके दोनों कतन सही है C ओप्षन सही है कुष्चन है हमारा 21 क्या है 21 वित्पीय कारवाई कारवल की संदर में निमलिकी कतनों पर विचार करना है F A T F की बारे में यह अंतराष्टिय वित्थिय फेनाली के समेकन के लिए धन्सोधन आतंगवादी गतिविदी के लिए किये जाने वाले वित्पोसन और अन्न संबंदीत खत्रों का मुकाबला करता है सही है भारत F A T F का सद़ सही है यह एक सुतंत अंतर सरकारी निकाय है यह भी आपका सही है यानि कि तीनों कतन आपके सही है याद रखना है कि आपके जो वित्थिय कारवाई कारवाल है F A T F एक संद अंतर सरकारी निकाय है इसकी इस्थाफना 1989 में हुई थी कभू ही थी? 1989 में भारत इसमें 34 सदस्थ देश के रूम में सामिल हुए तीनों कतन इसमें सही थे कुर्षियन है हमारा 22 निमलकित में से कौन? बैस्विक, उर्जा, संकमर, सुचकांग जारी करता है 2019 या जारी करता है तो यह आपका 288 मंच, बैस्विक, उर्जा, संकमर, सुचकांग जारी करता है आपको याद रखना है कुष्चन है हमारा 23 क्या है? बैस्विक, उर्जा, एबं, CO2, इस्तिति, रिपोर्ट की संदर में निमलकित कत्रों पर हमें विचार करना है वर्ज 2018 में भारत की उर्जा की बैस्विक मांग में बिद्धी वही थी सही है चीन, शयुक्तराज, अमेरिका और भारत, सयुक्तरों से उर्जा की मांग में लगभग सत्तर पितिसत बिद्धी के लिए उत्तरदाई है यह भी सही है यानि की कुश्चन नमबर 23 में आपका दोनों कत्रण सही है C ओप्सन सही है कुश्चन है 24 बहु आयामी गरीवी सुचकांग के संदर्ब में निमलकित कत्रों पर विचार करना है यह केवल आयामी या मौद्रिक सर्तों के आदार पर गरीवी की माप करता है गलत है पितिक बस आई एम एप द्वारा इसे जारी किया जाता है यह भी आपका गलत है यानि की दोनों कत्रण आपके गलत है MPI बहु आयामी गरीवी सूचकांक इसलिए महतु हुण है क्योंकि यह पारंपरिक कार पिडाली जिसमें गरीवी की माप केवल आय या मौद्रिक सर्तों के आदार पर की जाती है कि तुल नामे विविन आयामों से गरीवी की पहचान करता है और बहु आयामी गरीवी सूचकांक को UNDP, UNDP, UNDP जारी करता है 24 में आपके दोनों कत्रण गलत थे D option तरश कुश्यन है 25 दूइब सर्क्चन छेत नियम 2019 के संदर में निमलिकित कत्रों कर विचार करना है यह बिसेरिस्ट मंतर मामलों में परयावन की पिती संबेदन से इंचेत्रों में सडकों के निर्माड की अनुमती देता है सही है नीमों के तहर छोटे दूइपों में हाई टाइड लाइन से 20 मीटर की दूरी पर इको टूरेज में प्रोजेक्ट इस्थावित करने की अनुमती देता है यह सही है और यह आपका तीस राह है नीमों को पित्वी विज्ञान मंतराले द्वारा अधी सूचित किया गया है यह आपका गलत है इसमें सही क्या होगा परियावर्ण बन एवं जलवाई परिवर्थन मंतराले ने अंडमान और निकवार दुईप के लिए आईपी जेड आइसलेंड प्रोटेक्शन जॉन 2019 को अधी सूचित किया था किसने परियावर्ण बन एवं जलवाई परिवर्थन मंतराले नागी पितवी मंतराले तो इसमें आपका एक और दो सही था तो यह थे आपके पच्चीस मत्वोंड कुस्चन्स जो आपकी परिच्छाओं के लिए मत्वोंड रहेंगे ठीक इसी तरह के और भी कुस्चन्स हम लोग देखते रहेंगे आगे भी